भगवान, सब में सब प्राणियों में सद्भावना दे, सबका कल्याण कर।
खूब Vrindavan में हम रहे हैं पहले।
हम्म। दरवाजा है ये, जो गुफा का दरवाजा, विष्णु देख, ये गुफा का है।
खाली कर दिया थोड़ा।
थोड़ा सा हम कर लेंगे, कर लेंगे।
अरे नहीं,
अरे महाराज जी करो तो वो मुझे आनंद लगता है। राम जी को चौदह वर्ष का मिला, मुझे तो कहता हूँ जीवन भर का मिल जाए ये वनवास।
अरे जीवन भर का हमारे तो, हम सब तो जीवन भर के लिए वनवास आए हैं ना। राम जी के लिए तो चलो चौदह वर्ष हम सब जब आए हैं, अब हमारा तो यही अंत हो ही रहा है। अब कहाँ, अब कहाँ जाएंगे हम? हम भी आए थे बहुत उसी के समय, आपके उम्र से भी कम उम्र में आए थे हम यहाँ। हाँ, कच्ची कुटी थी, अभी तो ये बन गया।
महाराज
बेटी राजा मान सिंह आके बैठे थे वहाँ बाहर, तो बेटी को बोला, बेटी शीशा ले आना। बाबू शीशा तो पाड़ी पी गई। शीशा पाड़ी पीती है, राजा ने समझ नहीं पाया। बोला बेटी आसन ले आना। आसन भी आस ए, नहीं, पानी पिताजी वो आसन भी बकरी खा गई है। अच्छा आज बोला इस तरह से तो राजा ने समझा नहीं, कैसे आसन होगा तो बकरी खा जाती है, पाड़ी पानी पी जाती है, ये क्या है? शीशा पा, पाड़ी शीशा पाड़ी पी जाती है। राजा ने समझा नहीं, बाद में पूछा तो बोला कि शीशा वो लोटा में पानी देखकर तिलक लगाते थे।
यहाँ देख कितनी शांत चल रही है,
हम्म। जहाँ ढलान होता है ज़्यादा वहाँ पर आट करती,
स्पीड बन जाती है।
समतल में तो बिल्कुल सबसे।
जय सीताराम, जय सिया राम, जय सिया राम। नमस्कार दोस्तों, आपका भाई आपका साथी मैं kanhaiya sharma, जैसे कि लगातार आपको दिव्य त्यागी विलक्षण संतों के दर्शन करा रहा हूँ, जंगल में गुप्त संत जो है उनके दर्शन करा रहा हूँ, गुफा वालों संतों के दर्शन करवा रहा हूँ। आज एक ऐसे संत के दर्शन करवाने वाला हूँ जो गुफा में तपस्या करते हैं और साथ ही साथ 40 साल से इस जंगल से बाहर नहीं गए हैं। साथ ही साथ कहीं पर भी मधुकरी करने, भंडारा भोजन करने या प्रसाद ग्रहण करने या किसी के घर कभी नहीं गए हैं। यहाँ पर सभी संतों ने इनके बारे में बत-, कहा कि दर्शन करने या एक बार दर्शन करके जाना, तो आज इनके दर्शन करने जा रहे हैं। सुबह गए तो इन्होंने बोला थोड़ा शाम को या 10 बजे बाद आना। सुबह हम जल्दी चले गए तो उन्होंने आठ एक बजे हम चले गए, तो उन्होंने बोला 10-11 बजे बाद आना। अब 10-11 बज चुके हैं तो इनके हम दर्शन करने चले। ऐसे संत मैंने अभी तक इस जंगल में नहीं देखे, क्योंकि जैसा अब इन्होंने मैंने इनके बारे में जाना है, इनसे सत्संग लेंगे।
आपका जो जंगलों के दिव्य संतों के दर्शन करा रहा हूँ, कैसा लग रहा है मुझे ज़रूर बताना। आप सभी से कहूँगा एक बार ऐसे जंगलों के संतों के दर्शन जीवन में ज़रूर करना। हाथ जोड़ के कहूँगा, आश्रमों के दर्शन कर रहे हो, मंदिरों में कर रहे हो, जो जंगल में एकांत अपनी कच्ची कुटिया बना के बैठे हैं, गुरु कृपा से उनके दर्शन जरूर करना, बड़ा आनंद आएगा आपको। और जिन संतों का हम दर्शन करवाने के लिए जा रहा हूँ, इन संतों को जैसे कि लोगों ने एक बात कही थी, इनके बारे में अगर हमें सत्संग मिल जाती है, इनके मुखारबिंद से हमें कोई थोड़ी सी सत्संग मिल जाती है तो हमारा जीवन का उद्धार होगा। तो आप सभी जो सत्संग मिले ग्रहण करना, वीडियो स्किप मत करना। इस जैसे कि मैं आपको बता दूं, इस जंगल का नाम टाटीघाट है और यहाँ पर बहुत सारे संतों के दर्शन होते हैं और ऐसे दर्शन होते हैं त्रेता युग सतयुग के जैसे भी संतों के दर्शन होते हैं। हाँ, कोशिश करें कि दिन के समय आए। कोई जानवर है, कोई जानवर है, चलो हम संतों के दर्शन करने हैं, कोई जानवर है, हम सावधानी बरतना। विष्णु थोड़ा सा देखना, फोटो के चक्कर में ऐसा ना कि शिकार बन जाना। साथियों, जैसे कि हम डर तो रहे हैं, डरना भी चाहिए, मनुष्य शरीर है, मानव शरीर है, गश्ती वाले भी हैं, लेकिन एक मन में विश्वास भी आता है दूसरी तरफ से, अरे भगवान है तो भगवान संतों का काम कर रहा है, तेरा क्या होगा। तो विश्वास भी भगवान पे है और आप पर भी आशीर्वाद देना कि हमारी जो Journey है सफल हो। आपका आशीर्वाद के बगैर ये Journey सफल हो नहीं पाएगी, तो आशीर्वाद जरूर देना, सभी से कहूँगा, कृपा जरूर करना। सभी संत के बराबर हो, मेरे जो सत्संग सुन रहे हैं वो संत है, और आपका इसी प्यार की वजह से, जो आप प्यार दे रहे हो, और इसी प्यार की वजह से मैं आपको ऐसे संतों के दर्शन करा रहा हूँ। अभी तक आपने इस जानकारी को, ये संतों की सीरीज़ को शेयर नहीं किया, जुड़े नहीं हो, सब्सक्राइब कर लो और इस वीडियो को शेयर कर देना अपने सभी परिवार साथियों के, बच्चे के साथ भी देख सकते हो। ऐसी सत्संग लाने की कोशिश करता हूँ, आप भावुक भी हो जाते हैं आज की सत्संग में, पक्का विश्वास है। साथियों, अब महाराज जी की कुटिया आ चुकी है। विष्णु आ जाना, आपको कुटिया के दर्शन बाहर से करवाते हैं, फिर आप महाराज जी के पास चलेंगे, भजन ध्यान कर रहे हैं हम, अब आपको दर्शन करवाएंगे। अभी जैसे कि उन्होंने ग्यारह बजे का टाइम दिया था, दस ग्यारह बजे का, अब दस ग्यारह बज चुके हैं, अब हम उनके पास जाएंगे। तो उन्होंने टाइम लिया है।
ठीक ठाक। सवेरे आए थे क्या?
जी गुरु जी।
हाँ, तभी तो क्योंकि इतने देर हम तो कुछ नहीं है। अभी आज दर्शन कर लीजिए।
आ, क्या भगवान, सब में सब प्राणियों में सद्भावना दे, सबका कल्याण कर।
खूब Vrindavan में हम रहे हैं पहले।
हम्म।
थोड़ा प्रसादी गैस बनता है उसमें, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है।
ये गुफा का दरवाजा है, ये जो गुफा का दरवाजा विष्णु देख, ये गुफा का है। और महाराज जी एक भाग, एक भाग थोड़ा सा चाहिए ठाकुर जी दर्शन तो बाहर से कर सकते हैं क्या? गुफा के दर्शन कर सकते हैं क्या?
कुछ नहीं, यही है कुछ क्या इसमें तो कुछ नहीं है अभी, खाली कर दिया थोड़ा।
अच्छा अच्छा
हाँ, खाली है।
अच्छा, कुछ नहीं, खाली है। अच्छा कोई नहीं, कोई नहीं महाराज, माफी चाहूँगा।
अभी एक महीना बाद, दो, दो महीना बरसात में नहीं उसमें ठीक नहीं।
अच्छा हम्म।
ये लो।
महाराज थोड़ा सा हम कर लेंगे, कर लेंगे।
अरे नहीं,
बस बस ऐसे ऐसे।
अरे महाराज जी,
अरे नहीं ले, और तुम्हारे भी हम नहीं कर दिए
अरे महाराज जी,
है तो कोई बात नहीं।
गिरनार से जैसा दर्शन हो रहा है आज।
हाँ, गिरनार में तो संत है तो हाँ, और
गिरनार में ऐसे संत रहते हैं, छिप के रहते हैं वो। गिरनार में महाराज जी मैंने एक चीज चमत्कार देखा है, जहाँ इंसान नहीं पहुंच पाता, जहाँ इंसान नहीं पहुंच पाता वहां संत वो रहते हैं।
हाँ, हाँ,
क्या
यह भी है, पहुँचते हैं वहाँ, आप समझ नहीं आते, पहुँच जाते हैं। यहाँ भी है, आगे भी है ना संत, बहुत दूर दूर तक संत है।
ऐसे? अच्छा, आप कभी Sant Darshan के लिए गए हैं महाराज जी यहाँ पर आगे?
हाँ हम्म, हाँ हाँ, सत्य चले गए।
आश्रम में क्या कुटियाओं में दर्शन करने का लाभ अलग आता है, एनर्जी मतलब, मतलब मैं आपके पास बैठा हूँ ना, ये मैं जो फल पाल अमृत का बराबर मुझे इसके भी फीका लगता है अमृत भी।
हम्म हम्म हम्म। तो यहाँ का यही आनंद है, ऐसा आनंद वहाँ क्या, हाँ नहीं, उनको रह नहीं सकता यहाँ,
ये हर किसी के सौभाग्य में भी नहीं लिखा, वो यहाँ पे आ ही नहीं सकते।
आ नहीं सकता, रह नहीं सकते यहाँ।
महाराज जी यहाँ तक आ सकता हूँ?
हाँ आ जाओ, आ जाओ, तो क्या हम तो कुछ क्या बोलेंगे, हम तो कुछ बोलेंगे, हम कुछ नहीं बोलेंगे।
यहाँ तक मैं आ सकता हूँ? उस तरफ पहले तो मेरा प्रणाम स्वीकार करना।
सीताराम सीताराम,
सीताराम। आभा भरोसा
श्री सीताराम महाराज।
गुरु जी जैसे बहुत सारे गृहस्थी माताएं बहनें मेरे भाई हैं जो घर में भगवान को प्राप्त करना चाहते हैं। हर कोई कहता है गृहस्थी बड़ी है, तो मैंने पिछली बार भी उनको कहा गृहस्थी बड़ी है, तो वो कह रहे हैं बहुत सारी माताएं अगर कह रहे हैं गृहस्थी बड़ी है तो संतों ने घर क्यों त्यागा, अगर गृहस्थी अगर बड़ी होती तो संत क्यों घर त्यागते, तो उनको क्या मार्गदर्शन कहोगे आप?
हाँ हम्म।
इसमें घर त्यागने से ऐसा है, यदि अनासक्त, यदि घर में रह के भी यदि भजन करे तो इतना त्याग होना चाहिए, क्योंकि घर में रहने से नाना तरह की आसक्ति अपने सामने रहने से फिर जल्दी छूटता नहीं, लगा रहता है। इसलिए यदि उस त्याग को, हाँ उसी जैसे यहाँ आए, यहाँ हम वन में रहते हैं, यहाँ हमारे लिए इतना लाभ है। हाँ देखो रामायण में क्या है ना, तन धन धाम सुहृद परिवारा, जननी जनक बंधु सुत दारा, तन धन भवन सुहृद परिवारा, सबके ममता ताग बटोरे, मम पद बांध मम पद मन ही बांध बर डोरे। तो इस तरह से कहा है, दस इंद्रियां दस तरफ बिखरा हुआ है हमारा संसार में। वो में हमारे वो चाचा है, वो माता है, वो पति है, वो पत्नी है, वो भाई है, वो बेटा है, नाना तरह से नाना तरह में सबके साथ व्यवहार करना दिन भर में। तो उसको परमात्मा के साथ लग कब तक लग, कब लगेगा वो बेचारा, कब भजन करेगा परमात्मा में, कब प्रेम बढ़ाएगा। ये सब का प्रेम लेकर भगवान में करने। अब यहाँ हमारे लिए दसों जो बताया ना था, दस तरफ बिखरा हुआ, एक भी नहीं है हमारे लिए।
हाँ, दस इंद्रिय
बताओ हमारा यहाँ हम बिल्कुल इसका चेष्टा ही नहीं करना पड़ता हमारे लिए। वहाँ तो कहा सबके ममता ताग बटोरी, बटोरना पड़ता उनको। हाँ, सबको सही, सबसे मन हटाकर परमात्मा में लगाना। यहाँ तो हमारे लिए स्वाभाविक हो गया है, उसको बटोरने का जरूरत ही नहीं है हमारा। ना हमारे माँ है ना बाप है, तनु धनु धाम सुहृद परिवार, और जननी जनक बंधु सुत धारा, सब कोई नहीं है हमारे यहाँ। इतना सुविधा है यहाँ वन में रहने से, हो गया ना। और दूसरी बात है, हमारे यहाँ रहने से काम क्रोध लोभ, यहाँ कोई काम के लिए काम के केवल नारी, क्रोध के परुष वचन वाला मुनिवर कहे बिचारी। यदि स्त्री कोई सुंदरी सामने आ जाए तो स्वाभाविक पुरुष का तो काम तो जागृत होता है ना, और स्त्री के लिए भी ऐसे ही है। तो अब एकांत में यहाँ है तो हम तो महीना दिन तक किसी स्त्री का मुँह भी देखने को नहीं था उनके सपने में क्या, अब उसे भी बची हुई है। क्रोध, हम अकेले रहते हैं, किससे क्रोध करेंगे हम, किससे राग द्वेष करेंगे हम, हाँ? तो यहाँ इतने ये सब लाभ है, इसलिए यहाँ एकांत में रहने का इतना फर्क है। यदि इसी तरह घर में रहे हैं संत, ऐसा बात नहीं है। कुंभन दास आदि महाराज की मुद्दा आते हैं ना Vrindavan में, बहुत बड़े बड़े संत हुए हैं गृहस्थ में इतना आसक्त थे कि उनके पास में गृहस्थ में रहते हुए एक बैठने के लिए आसन नहीं था।
गृहस्थ में।
और उनके पास में शीशा नहीं था और उनके पास में आसमान एक लोटा नहीं था, एक मतलब पानी रख, वो जल रखने के लिए। तो ऐसी अवस्था में गरीबी थी उनके घर में कोई, पर गुरु की आदेश और गुरु पर भगवान पर इतना प्रेम था उनका। कुम्भन दासी का चरित्र सुना हो भक्तमाल में सुनिएगा, इतना त्याग, भगवान उनके साथ बात करते थे, खेलते थे।
हम्म।
एक दिन राजा मान सिंह को भगवान ने कहा उनके, उनको जाके हमारा एक भक्त है उनको सेवा करो। राजा आए, मान सिंह राजा राजस्थान के थे वो, आकर से उनके साथ उनको सेवा के लिए प्रार्थना किया तो उन्होंने यही कहा, महाराज जी कुछ सेवा के लिए हमको आदेश दीजिए, भगवान की आज्ञा है।
हाँ।
तो कहते आज से तुम हमारा पास कभी नहीं आना, यही हमारा सेवा है। इतने त्याग वृत्ति से बने रहे। तो गृहस्थ में रह के भी हो सकता है, गृहस्थ आश्रम तो बहुत ठीक है, उसमें कोई नहीं है, उनके पास कुछ नहीं था, इतने त्याग। और उनके और बेटी को बोला, बेटी राजा मान सिंह आके बैठे थे वहाँ बाहर, तो बेटी को बोला बेटी शीशा ले आना। बाबू शीशा तो पाड़ी पी गई, शीशा पाड़ी पीती है, राजा ने समझ नहीं पाया। बोला बेटी आसन ले आना, आसन भी आस ए नहीं पानी पिताजी वो आसन भी बकरी खा गई है। अच्छा आज बोला इस तरह से तो राजा ने समझा नहीं, कैसे आसन होगा तो बकरी खा जाती है, पाड़ी पानी पी जाती है, ये क्या है, शीशा पा, पाड़ी शीशा पाड़ी पी जाती है। राजा ने समझा नहीं, बाद में पूछा तो बोला कि शीशा वो लोटा में पानी देखकर तिलक लगाते थे, इसीलिए तिलक संध्या समय हुआ था तो तिलक के लिए वो मांगे थे उनको, बेटी वो थोड़ा लोटा शीशा उसी को कहते थे, और लोटा ले आना तो पानी हम देख के उस समय वो कहीं बा बकरी आ गई, पानी पाड़ी आ गई तो पी गई। तो इस तरह से इस, इस त्याग से यदि रहे तो मिल सकते हैं। घर में कोई वन में कोई वो नहीं है, अंतर नहीं है, केवल हमारी इंद्रिय मन की बात है। मन आसक्त होता है ना, मन बहुत दुष्ट है, मन ऐसा है, नानक यह मन स्वान पूछ ज्यो कबहु न सीधो भयो, बहु मैंने बतन बहुत जतन कीन कबहु न सुधो भयो। कहते हैं नानक जी की यह मन स्वान पूछ ज्यो, जितना सिखाने पर भी ये जल्दी लगता नहीं है, इसमें इसको पकड़ता नहीं है। इसलिए बार बार सत्संग करें, असत्संग अब सत्संग के भी हम तो कहीं नहीं, केवल सत्शास्त्रों का अध्ययन करें और भगवान का नाम जप करें, भगवान का ही पूजन करें, भगवान का नाम जप करें तो ये सब हो जाता है। कहीं नहीं सत्संग अपने पास प्रकट हो जाता है। जैसे आप भगवान का जाप और कुछ शास्त्रों का अध्ययन करेंगे ना, आप अपने आप भीतर से प्रकट हो जाता है। और सुनी हुई सत्संग से वो एक तरफ से सुना, दूसरी तरफ से उड़ जाता है। पता नहीं, हम नहीं सत्संग सुने हैं ना, जब तक भजन में हम लगे नहीं थे तो हमको वो बोले दूसरे दिन खत्म, दूसरी तरफ खत्म, दूसरी तरफ मन गया तो सत्संग की बात भूल गए, तो ऐसा हो जाता है।
गुरु जी जैसे मेरे अपने एक मन की बात पूछना चाहता हूँ, जैसे कभी संतों का दर्द देखता हूँ, या दर्द तो संतों क्या सहन नहीं करते, लेकिन जैसे अब मैं देखता हूँ, जैसे अभी आपने बात की थी जिन संतों की, जो उन्होंने उस समय सहना था, उस ऐसा लगता है कि वो मैं ही सहन रहा हूँ, तो ऐसा मेरे आंखों से आंसू की धारा बहने लग जाती, क्या कारण है ये?
हाँ। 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 नहीं नहीं, ये तो आपका ठीक है, भक्ति उसके लिए आपका सरल हृदय है ना, जिसका सरल हृदय होने से भगवान की कृपा होती है। संतों का चरित्र, भगवान का चरित्र, दोनों एक ही है, दोनों का समावेश होता है। दोनों के ही चरित्र में यदि प्रिय बना रहे, उसमें इसमें अच्छा है, आ, तभी तो उनकी तरफ हम वो करेंगे ना, उनका अनुसरण करेंगे, उनका चरित्र को देख के हम बड़ा द, हमारा हृदय दर्वीभूत हो गया, तो हम तभी उनका चरित्र, नहीं तो हमारा जैसा का तैसा मन रह गया तो फिर हम उसका उनका अनुसरण नहीं कर पाते, फिर हमारा तो इसलिए होना चाहिए।
हाँ।
तो संत हम भी इसमें तो हम सब भी जब ऐसे किसी एक संत थे यहाँ, थोड़ी रामायण लेके बैठते थे तो बहुत उनकी आंसू धारा बहती रहती थी। वो बरसाने वाले महात्मा कहते थे यहाँ बड़ी आप, उनका शरीर छूट गया, पाँच छः साल हो गया।
हाँ।
बरसाना में पहले रहते थे, Vrindavan में ही रहते थे, वहाँ का महंत बना दिया था, सांकरी कोर में आश्रम है, उन्होंने महंत नहीं लिया, यहीं चित्रकूट में आके रहते थे। कहीं रामायण का प्रसंग आता है कहीं की, जैसे सीता हरण आदि का, तो वो तो सहन नहीं कर सकते थे, वो आग एकदम कथाकार को ही पकड़ लेते थे, ऐसे ऐसे उनकी वो थी। तो ऐसा होना चाहिए, अच्छा है ये तो। संत चरित्र गुरु गुरु के चरण में प्रणाम करने में, भगवान का स्मरण स्मरण करने में, संतों का चरित्र सुनने में ऐसी आंसू नेत्र न में पानी ना आए, शरीर में पुलकावत ना हो, तो कहते हैं कि उनके आंखों में धूरी भर देना चाहिए, ऐसा तुलसीदास महाराज जी ने कहे कहा है। हाँ, दरबे सर्वे पुल के नहीं तुलसी सु, हाँ सुमिरत राम, हाँ ऐसा ऐसा आया है। तो दरबे सर्वे पुल के नहीं, दरबे मतलब नेत्र दर्वीभूत नहीं होते, शरीर हृदय दर्वीभूत नहीं होता, नेत्र से नेत्र जल नहीं निकलते, हाँ शरीर में पुलकावत नहीं होता। तो उसके लिए वो कहते हैं कि उसके नेत्र में तो धूरी भर देना चाहिए, तो ऐसा दुहा वाली बात। हाँ तो अच्छा है वो ऐसा कहे होना तो आपको बहुत ही अच्छा है, भगवान की कृपा होता है तब जी पर।
जैसे जैसे गुरुजी ने कहा ये सत्य बात है और मैं अगर भावुक हो जाता हूँ सभी से माफ़ी माँगता हूँ। बस सभी महाराज जी जैसे मैं सभी को कहता हूँ गुरु की सेवा करो, भगवान की सेवा करो, लेकिन उससे पहले अपनी माता पिता की सेवा अवश्य करो, क्योंकि माएँ मेरे पास कॉल आता है, बहुत सारी माएँ रोती है, कह रही मेरा बेटा भंडारा कर रहा है लेकिन मेरे घर का हालात देखिए ऐसे बैठे हैं और बाहर वो वैसा दिखा रहे हैं।
हाँ।
तो उनको सद्बुद्धि देने का आशीर्वाद भी चाहता हूँ और विचार भी जानना चाहता हूँ।
सद्बुद्धि तो यही है, आचरण से सद्बुद्धि उनको आप जैसे जैसे आचरण करेंगे ना, कुछ बताएंगे तब तो वो पकड़ लेंगे। कि इनका तो स्वभाव होता है ना जड़ बुद्धि, उनका स्वाभाविक तमोगुणी रजोगुणी, उनको तो कहाँ तक आप सिखा पाएंगे, नहीं सिखा पाते। मूर्ख हृदय न चेत जो गुरु मिलही बिरंची समान। ब्रह्मा जी के समान भी आए तो उनको नहीं। भगवान ने, कृष्ण भगवान ने दुर्योधन को समझाने के लिए कितना कोशिश किया था, कितना आया था, वो समझा क्या, अंत तक नहीं मानता। तो ज़्यादा भी उनके पास वो ज़्यादा वो करके अपना समय बर्बाद नहीं करना चाहिए। अपना तो केवल भजन करने से आपका आचरण देख के आगे वाले के लिए वही अनुसरण करेंगे, फलाना ऐसा करता था, फलाना ऐसा करता था। हाँ, जैसे रामदेव जी आपके राजस्थान में हुए, कितना ऊंचे कोटि के संत थे। जीवन वो जब इस तरह से भजन किया उन्होंने, भोजन के लिए भी वो समय नहीं देते थे। माँ मुझे वो रोटी चबाने में इतना समय लगता है, काल से वो कर देना, थोड़ा
सेवा दलिया
दलिया बना देना पतली सी, कुछ जल्दी जल्दी खा लूँ। अब माता ने दलिया बना के बोला बेटा तुम आ जाओ खा लो। दूसरे दिन बोले माता जी अब थोड़ा खूब ठंडा होने दो, अब हम गरम गरम वो खाने में टाइम लगता है, जब बिल्कुल ठंडा हो जाता बिल्कुल नरम, तब फटाफट खा के फिर भजन करते थे। ऐसे ऐसे हुई है। तो वो परमात्मा को प्राप्त करने के लिए लगन लगाना पड़ता है। और इस तरह से तो, और दूसरे लोगों को सुधारने के लिए तो भगवान की कृपा के बिना नहीं हो सकता। हम ना, हमारी बस की बात नहीं है, हम अपने पड़ोसी को भी सुधार नहीं सकते हैं। हाँ, हमारे पड़ोस में मोबाइल रात दिन देखते हैं, हाँ साधु बनने के बाद वो मना करते हैं, फिर भी वो कभी नहीं बोलता, वो नहीं सुधारते हैं। तो ये आप तो अपने को सुधारो। हाँ, ये सब ठेका भगवान का हाथ में है।
जैसे गुरुजी ने कहा है सबको ना सुधार सकते, लेकिन कम से कम अपने आप को सुधारो, दूसरे को ना सुधारो।
हाँ।
और मैं अगर भावुक हो जाऊँ तो माफ़ कर देना, ऐसा ही हूँ, पता नहीं खुद को कह नहीं पाता हूँ, लेकिन आप दूसरे को मत कहो। अपने घर में एक कमरा ऐसा बना लो जो कुटिया के रूप में हो, अपने घर में कमरे में उसमें कुछ ना लगाओ, जो संत जंगल में महसूस करते हैं।
हाँ।
ऐसा आप महसूस करोगे। यहाँ की जो एनर्जी है जंगल में, मैं देख रहा हूँ, वो शब्दों में बयान नहीं कर सकते। आश्रमों में देखा है, बहुत सारे संतों के दर्शन करते हैं, सत्संग करवाते होंगे, और मैं जंगलों में संतों के दर्शन इसलिए करवाता हूँ कि आज भी जिस बच्चों को रामायण दिखाई जाती है वो आज भी है रामायण, आज भी राम है, आज भी राजा दशरथ है, आज भी है, लेकिन हमारी वो दृष्टि ला लिए आपको भी दर्शन हो गए। आज भी वनवास है, आज मैं आज डेढ़ साल से वनवास में भ्रमण कर रहा हूँ। मेरे गुरु ने वनवास दिया, इसको आनंद मना रहा हूँ। मेरे गुरु ने कहा Sant Darshan करो, तो वो मुझे आनंद लगता है। राम जी को चौदह वर्ष का मिला, मुझे तो कहता हूँ जीवन भर का मिल जाए ये वनवास।
अरे जीवन भर का हमारे तो हम सब तो जीवन भर के लिए वनवास आए हैं ना। राम जी के लिए तो चलो चौदह वर्ष हम सब जब आए हैं, अब हमारा तो यही अंत हो ही रहा है। अब कहाँ, अब कहाँ जाएंगे हम? हम भी आए थे बहुत उसी के समय, आपके उम्र से भी कम उम्र में आए थे हम यहाँ। हाँ, कच्ची कुटी थी, अभी तो ये बन गया।
महाराज, आपके जीवन का अनुभव कैसा रहा?
अनुभव तो बहुत आनंद अच्छा ही है, बहुत हमको अच्छा। हम तो ये, हम तो ये संसार से तो हमको बहुत भय लगता है।
अच्छा,
हाँ, इसमें हम देख के ना, हम यहाँ रहता हूँ तो यहाँ जानकी कुंड कभी बीमार होके जाते हैं तो वहाँ बिल्कुल बिल्कुल ही मन नहीं लगता संसार।
मन नहीं लगता, महाराज जैसे इस जंगल में टाटी घाट में क्या समस्या है, क्या सुख है यहाँ पर?
यहाँ आत्मीय सुख है और दैहिक शरीर से सुख नहीं है। शरीर से तो हम दुबला पतला, हम यहाँ खाने पीने को पहले सूखी रोटी खाते थे, अब तो कुछ आ भी जाता है। बहुत कुछ ठाकुर जी की कृपा होता है, ये सब बताने की भी विशेष को नहीं है। वैसे सब सब बातें तो और घटा बताना भी विशेष कोई आवश्यक नहीं है। फिर भी हम जिस आधार से जहाँ रहते हैं हम बहुत आनंद से, और हम दो ही चीज़ खाने पीने संसार में कुछ भी नहीं, ये दो ही चीज़ हमको थोड़ा सा वो होता है, हमको बिल्कुल अकेले में रहना को मिले और आवाज़ ना आए बाहर से, तो हमको स्वर बैठ जब भजन हम बैठते हैं हमको स्वर्ग से भी कहीं इससे ज़्यादा सुख कहीं नहीं है, हमको अनुभव होता है, इससे सुख कहीं नहीं मिलेगा।